So hello guys and welcome back to my YouTube channel. और अभी शाम के पाँच बजने वाले हैं। मैं जल्दी से कोशिश करूंगा जिस बाइक को आज रिव्यू करना है वो मैं अंधेरा होने से पहले रिव्यू कर दूं। एंड पिछला वीडियो में आपने काफी ज्यादा प्यार दिया, ऐसे सपोर्ट करते रहो यार, काफी ज्यादा अच्छा व्यूज आया है उसमें। इस बाइक के बारे में आज बात करेंगे जो बाइक को आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ। थंबनेल एंड टाइटल देख के आपको समझ में आ ही गया होगा किस बाइक के बारे में मैं बात कर रहा हूँ अभी। तो बिना किसी देरी का अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड वीडियो पूरा देखना गाइस। कोई भी आपका क्वेश्चन एंड क्वारीज रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो। अगले आने वाले वीडियो में मैं वो भी कवर अप कर दूंगा। सो या बिना किसी देरी का भी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं मेरे सामने जो बाइक है, इस बाइक का नाम है honda livo। ये बाइक करीबन दो साल पुरानी है। दो हज़ार बीस में भाई ने इस बाइक को परचेस किया था एंड बी एस सिक्स मॉडल है गाइस। सो आप इसका फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो, फ्रंट से कुछ ऐसा इसका लुक आता है। एंड अगर मैं साइड प्रोफाइल की बात करूं तो साइड से आप देख सकते हैं, साइड से कुछ ऐसा इसका लुक आता है। मैट ग्रे कलर में है बाइक, काफी ज्यादा ही अच्छा कलर है इसका, आप देख सकते हो। एंड होंडा की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्राफिक्स बना हुआ है लीवो का। एंड I hope कि आप समझ पा रहे होंगे कि ग्राफिक्स थोड़ा सा देख के लोगों को समझ में नहीं आता होगा कि ये क्या है, बस इसको एज अ डिजाइन देखते होंगे, बट ये बाइक का जो नाम है लीवो वही यहाँ पे ग्राफिक्स में बना हुआ है। एंड गाइस इस बाइक के बारे में आज बात करेंगे, इसमें आपको क्या क्या फीचर मिलता है, ठीक है, उस बारे में आज बात करेंगे। अब मैं इस बाइक के बारे में जो इसका फीचर्स है, ठीक है, उस बारे में मैं बात करूंगा। पहले मैं इसका ऑडियो रीडिंग आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि अभी तक बाइक कितना चल चुकी है। सो गाइस आप इसका ये टोटल यहाँ पे आप देख सकते हो पंद्रह हजार सात सौ किलोमीटर ये बाइक चल चुकी है। एंड ये आपको डिजिटल मिलता है जो यहाँ पे आप देख सकते हैं। फ्यूल इंडिकेशन भी यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि कितना फ्यूल है इसमें। एंड आपको जो स्पीडोमीटर मिलता है इसमें वो एनालॉग होता है, आप देख सकते हैं एनालॉग स्पीडोमीटर के साथ ये बाइक आती है। टाइम भी इसमें शो होता है गाइस, आप देख सकते हैं जैसे इसमें टाइम दिखा रहा है पांच बज के तीन मिनट हो रहे हैं अभी। सो स्पीडोमीटर का ऐसा कुछ लुक है। एंड फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात करें तो नौ लीटर का इसमें फ्यूल टैंक है। एंड गाइस आपको मैं इसका बैक प्रोफाइल दिखाना चाहता हूँ। बैक साइड से आप देख सकते हो इसका बैक लैम्प कुछ इस तरह का दिखता है। एंड अगर मैं इसके इंडिकेटर की बात करूँ तो इंडिकेटर में भी आप देख सकते हैं हैलोजन बल्ब का यूज किया गया है। फ्रंट से अगर आप इस बाइक को देखोगे तो सबसे पहले आपको विंडशील्ड पे होंडा की बैजिंग दिखाई देगी। एंड हैलोजन बल्ब के साथ इसका लाइट आता है सामने का, जो हेड लैंप है वो आपको हैलोजन मिलता है, ठीक है। अभी वैसे अंधेरा हो ही जाएगा कुछ देर में, तो मैं इसको ग्लो करके भी दिखा दूंगा कि लाइट का कैसा थ्रो है इसका। मडगार्ड की अगर बात करें तो ये प्लास्टिक मटेरियल है, आप देख सकते हैं। एंड गाइज मैं आपको ये जो बाइक दिखा रहा हूँ ये एलॉय ड्रम वाली बाइक है, ठीक है। इसमें डिस्क ब्रेक का कोई ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। पीछे से आप देख सकते हैं गाइस ये कुछ साड़ी गार्ड का ऐसा कुछ लुक है। एंड यहाँ पे अगेन प्लास्टिक मटेरियल का यूज किया गया है। एंड गाइस पीछे आप देख सकते हैं ट्विन सस्पेंशन इसमें आता है, जो शॉक एब्जॉर्बर होता है वो आपको दिख रहा होगा स्प्रिंग वाला ट्विन शॉक एब्जॉर्बर इसको कहा जाता है। पिलियंस के लिए ग्रैब हैंडल का कुछ ऐसा इसमें डिजाइन है। सीट की अगर बात करें तो ये पूरा आपको सिंगल सीट मिलता है, लंबा सा एक सीट है इसमें। आराम से इसमें कहने को तो तीन चार आदमी लोग बैठ जाएंगे, बट ट्रैफिक रूल को फॉलो करते हुए आप लोग सिर्फ दो ही लोग बैठे तो वो ज्यादा बेटर है। मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि तीन चार लोग आप इसमें बैठाओ। कहने का मतलब यही है मेरा कि काफी ज्यादा ही स्पेसियस सीट आपको इसमें मिल जाती है। एंड गाइस इसके इंजन के बारे में बात करते हैं। इसमें कहने को तो एक सौ दस सीसी का इंजन है, एक दो पॉइंट कम हो ही जाता है, आपको पता ही है गाइस। तो एक सौ नौ सीसी आप कह सकते हो, एक सौ नौ सीसी का इंजन इसमें आपको मिलता है। एंड गाइस इसके टॉर्क के बारे में अगर बात करें तो टॉर्क आपका इसमें नाइन पॉइंट थ्री एन एम का टॉर्क है। एंड अगर बी एच पी की बात करें तो eight point seven nine P S पावर इसमें आपको प्रोड्यूस होती है ये इंजन से। एंड गाइस हीरो पैशन पे जो बनाया था उसमें आपको मैंने बताया था कि कंबाइंड ब्रेक के साथ सिस्टम आता है उसमें, तो इसमें भी वैसा ही कुछ सिस्टम है गाइस। ये भी बाइक कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम के साथ आती है, मतलब कि अगर आप आगे का ब्रेक लोगे तो आपको महसूस होगा कि पीछे वाला भी ब्रेक अप्लाई हो रहा है। सो गाइस सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से काफी ज्यादा ये भी अच्छा फीचर इसमें दिया गया है। एंड गाइस आप इसका सामने का सस्पेंशन देख सकते हो, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन के साथ ये बाइक आती है। आपको पता ही है जितना भी कम्यूटर बाइक आता है मार्केट में उसमें अधिकतर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ही देखने को मिलेगा। तो सामने से कुछ इसका ऐसा लुक है, आप देख सकते हैं। वैसे आपको पता तो चल ही गया होगा ट्यूबलेस टायर है, कॉज एलॉय है तो ट्यूबलेस टायर होगी ही, तो इसमें ट्यूबलेस टायर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एंड टायर प्रोफाइल की अगर बात करें, एंड गाइस मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। टायर प्रोफाइल की अगर बात करें तो अस्सी बटा सौ है एंड अठारह इंच का एलॉय आता है इसमें। I know वैसे सेम होगा पर फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। बैक साइड का अगर मैं टायर प्रोफाइल का बात करूँ तो वही अस्सी बटा सौ का इसमें बैक टायर का प्रोफाइल आता है और सेम आपको अठारह इंच का एलॉय इसमें मिलता है। एंड गाइस अगर इस बाइक के ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में अगर बात करें, आप नीचे से वैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं तो वन सिक्सटी थ्री एम एम का इसमें ग्राउंड क्लियरेंस है गाइस। एंड गाइस अगर इसके व्हील बेस के बारे में बात करें तो one thousand two seventy eight M M का इसका व्हील बेस आता है। इस बाइक का वेट गाइस एक सौ तेरह के जी है। एंड गाइस अगर इस बाइक के सीट हाइट के बारे में बात करें तो सात सौ नब्बे एम एम का इसका सीट हाइट आता है। एंड गाइस इसके माइलेज के बारे में अगर बात करें तो भाई जैसा कह रहे हैं कि पचास साठ की माइलेज ये बाइक दे देती है, बहुत ही फ्यूल इफिशियंट बाइक है ये। आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस किल स्विच का ऑप्शन है यहाँ पे, आप यहाँ से इंजन को कट ऑफ कर सकते हो या फिर ऑन कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस इंडिकेटर का स्विच यहाँ पे कुछ ऐसा दिखता है और ये हॉर्न का स्विच है, आप देख सकते हैं पास का बटन है यहाँ पर। एंड गाइस इस बाइक में सेल्फ तो आपको मिलता ही है, प्लस सेल्फ के साथ आपको किक का भी ऑप्शन इस बाइक में आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं किक के साथ ये बाइक आती है। एंड गाइस ये जो किल स्विच है, ठीक है, अगर आप इसको प्रेस करोगे, इसी को प्रेस करने से बाइक स्टार्ट हो जाती है, आप देख सकते हैं। जैसे मैंने इसको भी प्रेस किया तो बाइक स्टार्ट हो चुकी है। एक बार मैं आपको इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनाना चाहता हूँ, ये बाइक कैसा साउंड करती है आप एक बार सुन लो। तो गाइस बाइक का साउंड कुछ ऐसा आता है एंड uh, काफी ज्यादा ही स्मूथ आवाज है, ऐसा नहीं कि कान में चुभने वाला आवाज है। तो गाइस अभी मैं हेली फील्ड में हूँ, आप देख सकते हो आसपास, एंड uh, काफी ज्यादा ही अभी अंधेरा भी हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि किल स्विच में आपका सेल्फ स्टार्ट का बटन दिया हुआ है, आप देख सकते हो गाइस अगर मैं इसको ऊपर प्रेस कर दूंगा तो बाइक ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है। तो ये काफी ज्यादा ऑप्शन अच्छा लगा मुझे कि अलग से इसमें सेल्फ का बटन नहीं दिया गया, जो किल स्विच है उसी में आपको ये ऑप्शन मिल जाती है। इतना कुछ मैं दिखा ही रहा हूँ तो यार इंडिकेटर का लुक भी दिखा दिया जाए। कुछ इस तरह से इसका साउंड आता है इंडिकेटर ऑन करने पे। अभी मैंने लेफ्ट साइड का इंडिकेटर ऑन किया हुआ है तो आप देख सकते हो हैलोजन बल्ब के साथ कुछ ऐसा इसका लुक आता है। एंड सामने से भी आप देख सकते हैं हेडलैम्प का हैलोजन बल्ब कुछ इस तरह से ग्लो होती है। पीछे से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ लेफ्ट साइड का इंडिकेटर का कुछ ऐसा लुक आ रहा है। एंड बैक साइड से अगर इसका बैक लैम्प का लुक दिखाया जाए जो कि हैलोजन बल्ब के साथ आती है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इसका लुक है। सो गाइज इस बाइक के बारे में कोई वैसा मुझे निगेटिव पॉइंट नहीं मिला। भाई से भी मैंने पूछा अभी जिनका ये बाइक है कि कोई परेशानी या कोई प्रॉब्लम तो इसमें फेस करने को नहीं मिला, बट वो कह रहे कि नहीं कोई वैसा परेशानी इसको नहीं मिला है देखने को। काफी ज्यादा ही अच्छा परफॉर्मेंस वाली बाइक है गाइस। एंड माइलेज के मामले में अगर आप इस बाइक को लेना चाहते हैं, परचेस करना चाहते हैं, तो उस चीज में आपको आपको कोई रिग्रेट नहीं होगा उस चीज को लेके कि यार बाइक आपने लेके गलती कर दी। माइलेज के हिसाब से काफी ज्यादा ही बेस्ट बाइक मैं इसको कहूंगा। भाई जैसा बता रहे कि पचास साठ का माइलेज ये निकाल के अभी भी दे देती है। करीबन इसका दो साल हो चुका है इस बाइक को लिए हुए। सो गाइस भाई जैसा बता रहे हैं साठ तो नहीं कह सकते हैं, बट हाँ पचास का तो माइलेज इसका कहीं नहीं जाएगा। पचास का माइलेज ये बाइक देगी ही देगी, ठीक है। तो काफी ज्यादा ही फ्यूल एफिशिएंसी वाली बाइक है। आप मार्केट में जाके, शोरूम में जाके आप इसका टेस्ट ड्राइव लेके आप देख सकते हो। अगर ये बाइक आपको पसंद आती है तो आप ये बाइक बिल्कुल परचेस कर सकते हैं। सो गाइस कुछ कुछ भाई ने एसेसरीज इसमें लगाया था, ठीक है। तो टोटल उनको दो हज़ार बीस में एटी नाइन नाइनटी वन तक इसका कॉस्ट प्राइस आ गया था गाइस। एंड गाइस बहुत ही ज्यादा लाइट वेट बाइक है ये। आपको ऐसा मतलब महसूस नहीं होगा कि बहुत ही हेवी बाइक मैं चला रहा हूँ, ठीक है। होंडा साइन से भी काफी ज्यादा लाइट है। होंडा साइन आपको पता होगा काफी ज्यादा ही काफी ज्यादा ही लोग पसंद करते हैं। अगर कम्यूटर सेगमेंट में देखा जाए तो उससे अगर कंपैरिजन किया जाए गाइस, होंडा साइन से अगर इसको कंपैरिजन किया जाए तो काफी ज्यादा ही लाइट वेट में आती है ये बाइक। एंड गाइस इस बाइक का अगर कॉस्ट प्राइस के बारे में बात करें, दो साल पहले भाई ने इसको करीबन नाइन्टी वन थाउजेंड रुपीज में खरीदा था। हालांकि एटी नाइन नाइनटी तक ये बाइक उस समय मिलती थी। कुछ एसेसरीज भाई ने लगाया था, डिक्की वगैरह कुछ लगाया था जो कि आज के डेट में आपको दिखाई नहीं दे रही होगी इसमें। तो भाई दो दो हजार का इसमें एसेसरीज लगा के आपको नाइन्टी वन थाउजेंड उसमें पड़ा था, उस समय पड़ा था जब दो हजार दो हजार बीस में इस बाइक को भाई ने परचेस किया था। तो गाइज मैं आपको इसका सीट खोल के दिखा रहा हूँ। तो गाइज मैं आपको इसका सीट खोल के दिखाता हूँ। यहाँ से चाबी लग जाता है कुछ इस तरह से, एंड यहाँ पे चाबी आपको ऐसे घुमाना पड़ता है एक बार। घुमाने के बाद ये सीट इजिली आप अनलॉक कर सकते हो। कुछ ऐसा इसमें देखने को मिल जाएगा। सीट ओपन हो चुका है। यहीं पे आपको टूल किट भी मिल जाती है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड आप चाहो तो यहाँ पे अपने बाइक का पेपर वगैरह, इंश्योरेंस यहाँ पे आप रख सकते हो। वैसे मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, बट काफी लोग इस स्पेस का भी यूज करते हैं, तो मैं आपको बस एक ऑप्शन दे रहा हूँ, चाहो तो आप रख सकते हो। तो गाइज मैंने आपको बता दिया कि भाई ने इसको करीबन नाइनटी नाइनटी वन थाउजेंड में इस बाइक को परचेस किया था। एसेसरीज का मैं कॉस्ट आपको ऐड करके बता रहा हूँ, ठीक है। सो गाइज अगर आज के डेट में आप इस बाइक को परचेस करने के लिए जाते हैं, मैं आपको गोड्डा का बता रहा हूँ जो झारखंड स्टेट पड़ता है। आप जिस स्टेट में रहते हो उस हिसाब से बाइक का प्राइस अप एंड डाउन हो सकता है, तो मुझे कोट मत कर लेना। इस बाइक का प्राइस झारखंड में गाइस एटी सेवन थाउजेंड लगभग पड़ जाता है। आरटीओ एंड इंश्योरेंस का मैं कॉस्ट ऐड करके आपको बता रहा हूँ। एंड अगर एक्स शोरूम प्राइस की अगर बात करें तो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड आपका एक्स शोरूम प्राइस झारखंड में इसका प्राइस आ जाता है। सो गाइस I hope कि ये Review Video आपको पसंद आया होगा। कुछ वैसे ज्यादा कुछ इसमें बताने के लिए था नहीं, बट मैंने कोशिश किया कि एक तरफ से आपको एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में ला के दे पाऊँ। एंड काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका है तो फ्लैश लाइट ऑन करके मुझे अभी वीडियो बनाना पड़ रहा है, सो माइंड मत करना यार। एंड गाइस एक चीज और ऐड करना चाहूंगा इस वीडियो में मैं, ये तो मैंने आपको ड्रम एलॉय का दिखाया, ये ड्रम एलॉय वेरिएंट है। आप, आपको मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था कि इसमें कोई डिस्क वाला वेरिएंट, मतलब ये डिस्क वेरिएंट नहीं है, इसमें कोई डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं आता।
अगर आप आज के डेट में डिस्क वाला वेरिएंट लेने जाओगे जिसमें डिस्क ब्रेक आती है एलॉय में, तो उसका प्राइस आपको एक्स शोरूम प्राइस आपको गाइस अस्सी हजार पड़ जाएगा। एक्स शोरूम प्राइस गाइस आपको एटी थाउजेंड रुपीज देने पड़ेंगे। एंड आरटीओ और इंश्योरेंस अगर आप ऐड कर लेते हो तो नाइन्टी वन थाउजेंड आपको झारखंड में प्राइस इस बाइक का पड़ जाएगा। तो गाइस आई होप कि आप समझ पाए हो जो मैं आपको बता रहा हूँ। एंड वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बता दीजिएगा। सो यही था ऑल ओवर व्यू मेरे तरफ से इस बाइक को लेकर। काफी ज्यादा ही बेटर परफॉर्मेंस वाली बाइक है। एंड जो लोग ज्यादा माइलेज प्रीफर करते हैं कि यार उनके बाइक से ज्यादा माइलेज उनको मिल जाए, तो उनके लिए बाइक बहुत ही ज्यादा परफेक्ट मैं कहूंगा, वो इस बाइक को बेझिझक खरीद सकते हैं। सो, कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। सो गाइस यही था इस बाइक के बारे में रिव्यू। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपके जो भी क्वेश्चन एंड क्वारीज है इस बाइक को लेके आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो। मैं आगे आने वाले वीडियो में आपके जो भी कमेंट्स या जो भी क्वेश्चन रहेंगे इस बाइक को लेके, मैं आगे आने वाले वीडियो में उसको जरूर कवर अप करूंगा। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा गाइस तो प्लीज एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Do watch, do like, do share and do subscribe Motard MJ official. मैं इस तरह के Bike Review अपने चैनल पे करते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल पे जाके चेकआउट कर सकते हो। काफी सारे बाइक के रिव्यू मैंने किए हुए हैं इसी चैनल पे। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ। Thank you so much guys.